नमस्कार, मैं dr Shikha Gupta, senior consultant obstetrics and gynaecology, director Diva clinic and IVF centre. आज आपको pregnancy में जेनेटिक स्क्रीनिंग के बारे में बताती हूँ। pregnancy में आजकल जेनेटिक स्क्रीनिंग संबंधित है। आज से थर्टी इयर्स पहले ऐसा पॉसिबल नहीं था कि हम बच्चे के अंदर जेनेटिक स्क्रीनिंग कर सकें और बच्चे के जेनेटिक डिफेक्ट्स को pregnancy के दौरान ही पता कर सकें। पर आजकल हमारे पास ऐसे टेस्ट्स अवेलेबल हैं जिनसे हम ये पता कर सकते हैं कि बच्चे में जेनेटिक डिफेक्ट है। तो आप सब लोगों ने सुना होगा, ज़्यादातर जो लोग यूट्यूब्स देख रहे हैं, जो लोग नेट सेवी हैं, उनको पता है कि आजकल pregnancy के दौरान कुछ टेस्ट ऐसे ऑफ़र करे जाते हैं जैसे कि double marker, triple marker, quadruple marker, NIPT और उनसे संबंधित कुछ हायर टेस्ट जैसे एमनियोसेंटेसिस, कोरियोनिक विलस सैम्पलिंग। ये जो हायर टेस्ट है ये वही लोग समझते हैं जिनके साथ ये टेस्ट हुए हैं, दूसरे लोग नहीं समझते क्योंकि इनको कुछ स्पेशल कंडीशंस के अंदर ही करवाया जाता है। सभी केसेस में ये टेस्ट नहीं कराए जाते। पहले ये कहा जाता था कि ये सब जो Genetic Test होते हैं, क्योंकि जेनेटिक प्रॉब्लम्स तीस साल की उम्र के बाद ज़्यादा होती हैं तो इसलिए तीस साल की उम्र के बाद करवाने चाहिए। पर लेकिन ऐसा देखा गया, ऐसा पाया गया कि ये जो प्रॉब्लम्स हैं, ऐसा नहीं है कि तीस साल से कम उम्र की स्त्रियों के बच्चों को नहीं होते, उनमें भी ये प्रॉब्लम हो सकती है। तो आजकल सभी को ही ये टेस्ट ऑफ़र किए जाते हैं, सभी को इन टेस्ट के बारे में बताया जाता है कि ये टेस्ट आप कब कब करवा सकते हैं और इन टेस्ट की क्या उपयोगिता है। तो सबसे पहले हम पहले तीन महीनों की बात करें तो एक एंटी स्कैन होता है, थर्ड मंथ की थ्री डी सोनोग्राफी जिसको कि एंटी स्कैन कहा जाता है, और उसके साथ एक डबल मार्कर करके मदर के ब्लड से टेस्ट होता है, जिससे कि हमें एक आइडिया लगता है कि बच्चे को कोई जेनेटिक प्रॉब्लम होने का चांस है कि नहीं है। ये एक स्क्रीनिंग टेस्ट है। इस टेस्ट में हमें सिर्फ ये पता चलता है कि रिस्क पॉजिटिव है कि नेगेटिव है। इससे कंफर्म नहीं होता कि बच्चे को एक्चुअली जेनेटिक प्रॉब्लम है। अगर मान लीजिए डबल मार्कर का रिपोर्ट नेगेटिव आता है, इसका मतलब ये है कि बच्चे को कोई भी जेनेटिक प्रॉब्लम होने का चांस लेस देन फाइव परसेंट है। ऐसा नहीं होता कि रिपोर्ट नेगेटिव आए तो हंड्रेड परसेंट ये हो गया कि बच्चे को कोई जेनेटिक प्रॉब्लम होने का चांस ही नहीं है, बट लेकिन चांस नेगेटिव होने से नाइन्टी फाइव परसेंट ये रूल आउट हो जाता है कि बच्चे में कोई जेनेटिक प्रॉब्लम होने की संभावना है। अगर ये टेस्ट पॉजिटिव आता है तो उस पेशेंट को हम हाई रिस्क कैटेगरी में रखते हैं और उसकी रिपोर्ट में भी हाई रिस्क आता है। तो अगर ये रिपोर्ट हाई रिस्क आता है तो अब क्या करना चाहिए? जनरली ये टेस्ट जो होते हैं ये ट्वेल्व वीक्स पे होते हैं, पर जो इनका कंफर्मेटरी टेस्ट है वो सत्रह हफ्ते के बाद होता है, सेवनटीन वीक्स के बाद। सेवनटीन वीक्स के बाद बच्चे के आसपास का जो पानी होता है वो अच्छे से बन जाता है और उस पानी को हम नीडल द्वारा, सिरिंज द्वारा निकाल लेते हैं और उस पानी के अंदर हमें बच्चे के सेल्स मिलते हैं। उनकी जेनेटिक स्टडी करवाते हैं तो हमें बच्चे का जेनेटिक स्ट्रक्चर पता चलता है। जेनेटिक स्टडी भी आजकल हायर होने लग गई है। पहले तो सिंपल एक कैरियोटाइप होता था, पर अब क्योंकि आजकल माइक्रो एरे जैसी टेक्नोलॉजी आ गई है तो और ज़्यादा डिटेल में हम बच्चे के बारे में जान सकते हैं और बच्चे के न्यूमेरिकल डिफेक्ट्स, मतलब कोई क्रोमोसोम मिसिंग है, कोई एक्स्ट्रा ऐड हो गया है, या ट्राइसोमीज़ के बारे में, ट्रिप्लॉइडीज़ के बारे में हमें बच्चे के बारे में पता चलता है। और अगर बच्चे में कोई मेजर डिफेक्ट आता है तो हम pregnancy डिसकंटिन्यू कर सकते हैं, क्योंकि हम मेंटली रिटार्डेड और डिफेक्टिव बच्चा अपनी लाइफ में नहीं चाहते हैं। और कई बार ऐसा होता है कि जैसे मान लो पेशेंट कभी आउट स्टेशन है, शहर से बाहर है या देश से बाहर है, या किसी इमरजेंसी या कारणवश उसके ये टेस्ट मिस हो जाते हैं, तो फिफ्थ मंथ में भी आजकल ये टेस्ट करने की सुविधा अवेलेबल है। तो पहले तो ट्रिपल मार्कर करके टेस्ट किया जाता था, पर अब ट्रिपल मार्कर से भी बेहतर एक क्वाड्रपल मार्कर टेस्ट आ गया है, जो pregnancy के सत्रह से बाईसवें हफ्ते के बीच में किया जाता है। जो क्वाड्रपल मार्कर टेस्ट है, ट्रिपल मार्कर टेस्ट है, वो अब इतना यूज़फुल नहीं है, उसकी सेंसिटिविटी भी कम है। तो मैं आप लोगों को यही सलाह दूंगी कि आप ट्रिपल टेस्ट ना करवाएं। क्वाड्रपल मार्कर टेस्ट भी जो है वो मैटरनल सीरम मतलब मदर के ब्लड से होता है, और उसके अंदर भी हमें ऐसे ही जानकारी मिलती है कि बच्चे में कोई अगर डिफेक्ट होने के चांसेस हैं तो पेशेंट रिस्क पॉजिटिव आ जाता है। इंपॉर्टेंट थिंग इज़ कि जो क्वाड्रपल मार्कर टेस्ट है वो रिलेटिवली एक्सपेंसिव है, महंगा टेस्ट है, और उसकी सेंसिटिविटी डबल मार्कर टेस्ट के कंपैरिजन में कम है। तो मैं आपको यही कहूँगी कि आप अगर जेनेटिक स्क्रीनिंग करवा रहे हैं तो आप ट्वेल्व वीक्स पर डबल मार्कर से करवाएं, ना कि उसे पोस्टपोन करके क्वाड्रपल मार्कर तक लेके जाएं, क्योंकि क्वाड्रपल मार्कर उतना अच्छा टेस्ट नहीं है। बहुत सारे लोग कहते हैं कि मैम सोनोग्राफीज नॉर्मल हैं तो फिर हम ये टेस्ट स्किप कर सकते हैं क्या? नहीं, सोनोग्राफी कभी भी इस टेस्ट को रिप्लेस नहीं कर सकती। आपको ये टेस्ट बच्चे के जेनेटिक जानकारी के बारे में अलग से करवाने ही चाहिए, क्योंकि सोनोग्राफी हंड्रेड परसेंट अपने को इस संबंधित जानकारी नहीं देती। और बच्चे की जो फिफ्थ मंथ की सोनोग्राफी होती है उससे भी हमें एक आइडिया लगता है कि बच्चे में कोई जेनेटिक डिफेक्ट होने का चांस है कि नहीं है। तो ये दोनों टेस्ट आजकल हम करवाकर एक 95-96 परसेंट ये कंफर्म कर सकते हैं कि बच्चे में कोई जेनेटिक इशू नहीं है। Thank you.